किसान भाइयों, क्या आपकी फसल भी 50 से लेकर 60 दिन की हो गई है और क्या आपकी फसल में भी ग्रोथ कम देखने को मिल रही है, उसमें पीलापन नजर आ रहा है और पत्ती सिकुड़ी भी नजर आ रही है? तो ये सब दिक्कतें 50 से लेकर 60 दिन की अवस्था पर अक्सर किसान भाइयों को देखने को मिल जाती है। तो नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम इन सभी के बारे में बात करेंगे कि गेहूं की ग्रोथ को दोबारा कैसे चलाएं, पीलापन कैसे हटाएं और पत्तियों को चौड़ी कैसे करें, जिससे कि हमारी गेहूं की फसल हरी भरी होकर के चल सके और हमें एक अच्छी पैदावार मिल सके। किसान भाइयों, वीडियो में अंत तक में रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। किसान भाइयों, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि सभी किसान भाई वीडियो को देखकर एक कम खर्च में अच्छी पैदावार ले सके। किसान भाइयों, बात करते हैं कि हमारी गेहूं की फसल पीली क्यों नजर आती है। किसान भाइयों, इसका मुख्य कारण है कि हमारी जो गेहूं की फसल है उसमें खाद का सही चयन न करना। जैसे हमें नाइट्रोजन की जरूरत है तो उस समय हम पोटास या फिर फास्फोरस डाल लेते हैं, या फिर कम मात्रा में नाइट्रोजन देती है, या फिर खाद की जगह हम इस समय पर खाद नहीं डालते हैं, खाद का लेट देना, बुआई सिंचाई लेट करना इस समय पर। इसलिए किसान भाइयों, हमारी गेहूं की फसल पीली या फिर उसकी ग्रोथ कम देखने को मिल सकती है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि अपने गेहूं की ग्रोथ को दोबारा कैसे चलाएं और उस पीली पत्तियों को सही कैसे करें। जैसा कि हमारी गेहूं की फसल के लिए पांच मुख्य पोषक तत्व होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, सल्फर और जिंक। यदि इन सभी पांचों की पूर्ति सही समय से कर देते हैं और सही तरीके से तरीके से कर देते हैं तो हमारी गेहूं की फसल से निश्चित ही हमें एक अच्छा उत्पादन मिल जाता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं खाद के बारे में। इस समय पर हमें खाद केवल तब डालना है यदि आपकी फसल की जो ग्रोथ है वह रुक रही है, उसमें पीलापन नजर आ रहा है या फिर पत्ती सुकड़ी भी नजर आ रही है। भाइयों, यदि आपकी फसल पहले से ही हरी भरी होकर चल रही है तो उस इस समय पर आपको अपनी फसल में इस खाद का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि उससे केवल आपका खर्च बढ़ेगा, उससे ज़्यादा उत्पादन देखने को नहीं मिल सकता। ऐसा नहीं है किसान भाइयों कि आपकी फसल अच्छी निरंतर चल रही है और ये खाद डालने के बाद आपकी फसल आपको डबल एकदम से पक करके तैयार हो जाएगी, ऐसा नहीं होता किसान भाइयों। यदि गेहूँ की ग्रोथ आपकी अच्छी चल रही है फिर भी इस खाद का इस्तेमाल करते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट रहेगा, मतलब रिजल्ट मिलेगा आपको, लेकिन इतना आपको उससे ज़्यादा खर्च होगा। किसान भाई कोशिश करें कि कम खर्च में एक अच्छी पैदावार आप लें। अब बात करते हैं खाद की। इसमें सबसे पहले आपको 30 से लेकर 40 किलोग्राम यूरिया लेना है। नाइट्रोजन इस समय पर ग्रोथ चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है और इसके साथ साथ आपको 4 किलोग्राम टेक्नोजेड लेना है। टेक्नोजेड में आपको सड़सठ परसेंट सल्फर मिलता है और इसमें 14 परसेंट आपको जिंक मिलता है। इन तीनों को इन तीनों का यानी सल्फर मतलब टेक्नोजेड चार किलोग्राम और तीस से लेकर चालीस ग्राम यूरिया का दोनों को मिक्स करके अपने खेत में डाल दीजिए और सिंचाई कर दीजिए। किसान भाइयों, एक बात और याद रखिएगा कि इन दोनों का उपयोग आपको शाम के समय करना है, सुबह के समय आप इनका उपयोग ना करें या फिर दोपहर के समय भी आप इनका उपयोग ना करें।
शाम के समय आप इसका उपयोग करें और खाद डालने के अगले दिन ही आप अपने खेत की सिंचाई कर दीजिए। किसान भाइयों, यदि आपके गेहूं की ग्रोथ कम है, पीली पत्तियां हो रही है, तो इस खाद के उपयोग से लगभग सात से लेकर आठ दिन के बाद ही आपके गेहूं की जो ग्रोथ है वह निरंतर लगातार आ जाएगी और उसका पीलापन भी दूर हो जाएगा और आपको अपनी फसल से एक अच्छी पैदावार मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। किसान भाइयों, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।